Aishwarya Rai को मिली थी फिल्म बाजीराव मस्तानी। Aishwarya ने क्यों ठुकराया Sanjay Leela Bhansali का बड़ा ऑफर? हेलो, आप देख रहे हैं फर्स्ट इंडिया और मैं हूं आपके साथ Almas Siddiqui. Famous Bollywood actress Aishwarya Rai से जुड़े तमाम किस्से सोशल मीडिया पर मौजूद हैं और इनमें से सबसे फेमस है salman khan से जुड़ा Aishwarya का रिश्ता। सलमान से ब्रेकअप के बाद Aishwarya rai ने बॉलीवुड को कई हिट फिल्में भी दी है, लेकिन कहीं ना कहीं सलमान से ब्रेकअप का खामियाजा भी Aishwarya rai को भुगतना पड़ा है। और ऐसा ही एक किस्सा 2015 में Aishwarya rai के साथ हुआ था, जब एक्ट्रेस ने बॉलीवुड की सबसे हाई स्कोरिंग फिल्म को ना कह दिया था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 356 करोड़ की कमाई कर सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले थे। खबरों के मुताबिक फिल्म बाजीराव मस्तानी में Sanjay Leela Bhansali ने दीपिका पादुकोण से पहले ये ऑफर Aishwarya rai को दिया था। वो चाहते थे कि Aishwarya rai इस फिल्म में लीड रोल प्ले करे, लेकिन एक्ट्रेस ने इस फिल्म को करने से मना कर दिया था। वहीं इंडियन मूवी डेटाबेस के मुताबिक इस फिल्म का अनाउंसमेंट साल 2003 में ही कर दिया गया था, लेकिन फिल्म की कास्टिंग के कारण Aishwarya rai ने इस रोल को रिजेक्ट कर दिया था। अब आप सोच रहे होंगे कि भला Aishwarya rai को रणवीर सिंह के साथ काम करने में क्या तकलीफ थी। दरअसल रणवीर सिंह से पहले ये रोल salman khan को ऑफर किया गया था और इस वजह से ही Aishwarya rai ने इस मूवी में लीड रोल प्ले करने से इनकार कर दिया था, क्योंकि Aishwarya दोबारा salman khan के साथ बड़े पर्दे पर एक्टिंग ही नहीं करना चाहती थी। इस वजह से उन्होंने इस फिल्म के लिए मना कर दिया था। बात करें बाजीराव मस्तानी फिल्म की सबसे पहली कास्ट की, तो इस फिल्म में salman khan, Aishwarya rai और भूमिका चावला लीड रोल में नजर आने वाले थे। कुछ कारणों से Sanjay Leela Bhansali ने फिल्म की पूरी कास्टिंग ही बदल दी, जिसके बाद इस फिल्म में रणवीर सिंह, दीपिका पादुकोण और प्रियंका चोपड़ा को रोल मिला था और उन्होंने इस रोल को बखूबी निभाया भी, जिस वजह से इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सारे रिकॉर्ड्स भी तोड़ डाले थे। बता दें कि Sanjay Leela Bhansali की बड़ी फिल्म हीरा मंडी जल्द ही रिलीज होने वाली है और इस फिल्म की कहानी उस दौर की तवायफों की है जब वो रानी जैसी ज़िंदगी गुजारा करती थी और अचानक उनके साथ सब कुछ बुरा होने लगा। ये न्यूज़ अपडेट आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।